तारीख पच्चीस सितंबर उन्नीस सौ चौदह, हरियाणा का सिरसा जिला, तेजाखेड़ा गांव में एक बच्चे का जन्म हुआ था। बच्चे के पिता लेख राम सिहाग चौटाला गांव के जमींदार थे, जिनके पास करीब दो हज़ार सात सौ पचास बीघा जमीन थी। समृद्ध परिवार वाले जमींदार लेखराम ने बच्चा पैदा होने की खुशी में घर पर एक बड़ी सी पार्टी रखी और लड़के का नाम रखा देवीलाल। पूरा परिवार बेहद खुश था। तो बच्चे का भविष्य जानने के लिए, जैसा कि होता है परिवारों में, बड़े बड़े ज्योतिषी बुलाए गए। लेकिन ज्योतिषियों ने जो बताया उससे परिवार टेंशन में आ गया। ज्योतिषी ने कहा कि बच्चा तो अशुभ नक्षत्र में पैदा हुआ है। अब यह सुनते ही लेखराम सिहाग परेशान हो गए। उन्होंने ज्योतिषियों से पूछा कि भाई अब करें क्या, बच्चे का ग्रह दोष दूर करने के कुछ तो उपाय बताइए, हमसे जो भी बन पड़ेगा हम करेंगे। तो ज्योतिषी महाराज ने कहा कि आपको एक बड़ा दान करना होगा, अगर ऐसा कर दिया आपने तो अशुभ नक्षत्र में पैदा होने के बाद भी बच्चा बड़ा आदमी जरूर बनेगा। तो जैसा ज्योतिषी ने बताया था परिवार ने वैसा ही किया। गरीब लोगों में दस दस हजार रुपए नकद बांटे गए, जरूरतमंदों को पांच पांच मन गेहूं बाजरा भी दान किया गया। और फिर आगे चलकर वो कमाल हुआ जिसके लिए जमींदार परिवार ने कड़े जतन किए थे। तो अभी तक की कहानी आप शायद समझ ही गए होंगे कि आज हम किस खास शख्सियत की बात करने वाले हैं। नहीं समझे तो हम बताते हैं। आज हम बात करने वाले हैं हरियाणा के तीन फेमस लाल में से एक देवीलाल जी की, जो आज सौ साल बाद भी हरियाणा राज्य के सबसे ताकतवर कुनबों में से एक हैं, जिनका कुनबा। लेकिन सियासत में इस कुनबे की नींव रखी थी Tau Devi Lal ने। ये वही देवीलाल हैं जिनके बारे में कभी ज्योतिषी ने कहा था कि बच्चा तो अशुभ नक्षत्र में पैदा हुआ है, लेकिन परिवार के दान पुण्य की वजह से, या यूं कहिए कि परिवार की मजबूत इच्छा शक्ति की वजह से, उसी बच्चे ने आगे चलकर कामयाबी की ऐसी इबारत लिखी कि वो मिसाल बन गई। दो बार हरियाणा के मुख्यमंत्री बने, दो बार देश के उप प्रधानमंत्री बने। ताऊ देवीलाल चौटाला अपने शुरुआती दिनों से ही राजनीति में काफी एक्टिव थे। देवीलाल अ क्रिटिकल अप्रेजल नाम की बुक में बताया गया है कि देवीलाल काफी कम उम्र से ही आंदोलनों से जुड़ गए थे। दौर भी कुछ ऐसा ही था। देवीलाल ने आजादी के आंदोलनों में खूब बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। आजादी की लड़ाई लड़ते हुए कई बार जेल भी गए और जब तक देश आजाद हुआ देवीलाल की पहचान एक बड़े किसान नेता के तौर पर बन चुकी थी। फिर साल आता है उन्नीस सौ बावन। आजाद भारत में पहले आम चुनाव के बाद उन्होंने सिरसा से कांग्रेस के टिकट पर विधानसभा चुनाव लड़ा और जीते। उस समय हरियाणा पंजाब का ही हिस्सा हुआ करता था। एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को पंजाब से अलग होकर हरियाणा एक नया राज्य बना, जिसके लिए देवीलाल ने लंबे समय तक आंदोलन और संघर्ष किया था। लेकिन उन्नीस सौ अड़सठ में हुए हरियाणा के पहले विधानसभा चुनाव में कांग्रेस ने देवीलाल को टिकट ही नहीं दिया। उन्हें चुनाव लड़वाने की जगह सलाहकार समिति में रखा गया। फिर चुनाव हुए तो बंसीलाल को मुख्यमंत्री बनाया गया।
तो कांग्रेस के इस फैसले से देवीलाल काफी नाराज हुए। हालांकि वो बड़े आंदोलनकारी नेता थे, लिहाजा उन्हें खुश करने के लिए बंसीलाल ने उन्हें हरियाणा खादी बोर्ड का चेयरमैन बना दिया। लेकिन इन दोनों नेताओं के बीच खटपट चलती रही और कुछ समय बाद देवीलाल ने खादी बोर्ड के चेयरमैन पद से इस्तीफा दे दिया और फिर उन्नीस सौ इकहत्तर में कांग्रेस भी छोड़ दी। इसके अगले ही साल उन्नीस सौ बहत्तर में हरियाणा में फिर से विधानसभा चुनाव हुए, जिसमें देवीलाल ने कांग्रेस के दो दिग्गज नेता बंसीलाल और भजनलाल के खिलाफ दो सीटों पर एक साथ ताल ठोक दी। देवीलाल ने एक साथ दो जगह से निर्दलीय चुनाव लड़ा तो, लेकिन बदकिस्मती से दोनों ही जगहों से वो चुनाव हार गए। लेकिन उनके हौसलों में जरा सी भी कमी नहीं आई। वो संघर्ष करते रहे और इमरजेंसी के बाद जनता पार्टी में शामिल हुए। इमरजेंसी के बाद चुनाव हुए, देश भर में कांग्रेस की करारी हार हुई और वैसा ही कुछ हरियाणा विधानसभा चुनाव में भी हुआ। जनता पार्टी ने नब्बे में से पिछहत्तर सीटों पर जीत दर्ज की और देवीलाल को हरियाणा की कमान सौंप दी। इस तरह देवीलाल पहली बार हरियाणा के मुख्यमंत्री बने। कुछ ही दिनों बाद हरियाणा युवा कांग्रेस के फंड में गड़बड़ी को लेकर पूर्व मुख्यमंत्री बंसीलाल को गिरफ्तार किया गया। बताया जाता है कि उस वक्त पुलिस पूर्व सी एम बंसीलाल को हथकड़ी लगाकर भिवानी की सड़कों पर खुली जीप में बिठाकर कोर्ट ले गई थी। खैर, वक्त आगे बढ़ा और हरियाणा के तीनों लालों में सियासी खींचतान बदस्तूर जारी रही। देवीलाल को सी एम बने अभी दो साल भी नहीं हुए थे कि पार्टी में उनके खिलाफ बगावत की चिंगारी सुलगने लगी, जिसे तीसरे लाल यानी भजन लाल हवा दे रहे थे। उस वक्त जनता पार्टी दो गुटों में बढ़ चुकी थी। एक चौधरी चरण सिंह का गुट था जिसमें देवीलाल थे और दूसरा मोरारजी देसाई का गुट था जिसमें भजन लाल थे। तो राजनीतिक विश्लेषक बताते हैं कि उस वक्त प्रधानमंत्री रहे मोरारजी देसाई के घर एक मीटिंग हुई थी जिसमें देवीलाल को हटाकर भजनलाल को मुख्यमंत्री बनाने का फैसला लिया गया था। देवीलाल को जैसे ही इस बात की भनक लगी, वो दमदमाते सीधे मोरारजी देसाई के घर पहुंचे और बोले, तुमने मेरी झोपड़ी में आग लगाई है, मैं तुझे भी महल में रहने नहीं दूंगा। बस ताऊ देवीलाल लग गए काम पर और महीने भर के अंदर मोरारजी के खिलाफ खेमेबंदी शुरू कर दी। देवीलाल का साथ चौधरी चरण सिंह ने दिया। अट्ठाईस जुलाई उन्नीस सौ उनासी का वो दिन था जब इन दोनों की जुगलबंदी काम कर गई और मोरारजी देसाई को प्रधानमंत्री पद से हाथ धोना पड़ा। चौधरी चरण सिंह देश के पांचवें प्रधानमंत्री बने। उसी साल सितंबर में चौधरी चरण सिंह ने लोक दल की नींव रखी और देवीलाल को इसमें शामिल किया। ताऊ देवीलाल सियासत के जितने मजे हुए खिलाड़ी थे वो उतने ही गुस्सैल भी थे। बताया जाता है कि एक बार तो उन्होंने राज्यपाल की गर्दन पकड़कर उन्हें जोरदार तमाचा जड़ दिया था। बात उन्नीस सौ बयासी मई की है। उस साल लोकदल और बी जे पी ने एक साथ हरियाणा विधानसभा चुनाव लड़ा। नब्बे विधानसभा सीटों में से कांग्रेस छत्तीस सीटें लेकर सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी, जबकि लोकदल और बी जे पी ने सैंतीस सीटें हासिल की थी। बहुमत के लिए छियालीस का आंकड़ा चाहिए था। अब सोलह निर्दलीय विधायक किंग मेकर की भूमिका में आ चुके थे। तब अटल बिहारी वाजपेयी ने मांग रखी कि सबसे बड़े गठबंधन को सरकार बनाने का प्रस्ताव मिलना चाहिए। बात सही भी थी। उस वक्त केंद्र में कांग्रेस की सरकार थी और इंदिरा गांधी देश के प्रधानमंत्री थे। बाईस मई उन्नीस सौ बयासी को वो शनिवार का दिन था जब राज्यपाल जी डी तपासे ने देवीलाल को बहुमत साबित करने के लिए बुलावा भेजा।
देवीलाल इसके लिए तैयार थे। उन्होंने गठबंधन दल के सैंतीस विधायकों के अलावा आठ निर्दलीय विधायकों का समर्थन पत्र राज्यपाल को सौंप दिया। राज्यपाल ने कहा कि सोमवार को विधायकों की परेड के बाद उन्हें मुख्यमंत्री पद की शपथ दिलाई जाएगी। लिहाजा जोड़ तोड़ की राजनीति से बचने के लिए देवीलाल सभी विधायकों को लेकर हिमाचल चले गए। अब देखिए, अगले ही दिन दिल्ली में खेल हो गया। राज्यपाल ने दिल्ली के हरियाणा भवन में कांग्रेस नेता भजन लाल को मुख्यमंत्री पद की शपथ दिलवा दी। तो जैसे ही देवीलाल को इस बारे में पता चला, गुस्से में आग बबूला हो गए, सीधे राजभवन पहुंचे और भजनलाल सरकार को बर्खास्त करने की मांग पर अड़ गए। राज्यपाल तपासे से उनकी बहस तक हो गई, जो इतनी बढ़ी कि गुस्साए देवीलाल ने तपासे को जोरदार तमाचा जड़ दिया। देवीलाल की इस हरकत के बाद देश भर में हालांकि उनकी काफी आलोचना हुई, लेकिन उन पर किसी तरह की कार्रवाई नहीं की गई। वक्त आगे बढ़ता है। बोफोर्स घोटाले में नाम आने के बाद राजीव गांधी सरकार की खूब किरकिरी होती है, वी पी सिंह की बगावत होती है और उसके बाद लोकसभा चुनाव में कांग्रेस को करारी हार मिलती है। जनता दल ने बी जे पी और लेफ्ट के समर्थन से सरकार बनाई। देवीलाल प्रधानमंत्री बनने की दौड़ में सबसे आगे थे, लेकिन ऐन वक्त पर उन्होंने अपना नाम वापस ले लिया और पी एम पद के लिए वी पी सिंह का नाम आगे कर दिया गया। देवीलाल हरियाणा की राजनीति से काफी ऊब चुके थे, वो दिल्ली जाना चाहते थे, लेकिन चिंता ये थी कि उनके बाद हरियाणा की उनकी कमान संभालेगा कौन। फिर उन्होंने फैसला किया अपने बड़े बेटे om prakash chautala को हरियाणा की कमान सौंपने का और खुद दिल्ली जाने का, ताकि वहां जाकर वो राष्ट्रीय राजनीति में हिस्सा लें। जानकार बताते हैं कि एक रात करीब ग्यारह बजे उन्होंने वी पी सिंह को फोन किया और कहा, मैं भी आपके साथ डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर पद की शपथ लूंगा, और फोन काट दिया। अगले ही दिन दिल्ली में लोकदल के विधायकों को बुलाया गया और देवीलाल ने ऐलान कर दिया कि मेरी जगह अब ओम लेगा और हरियाणा का वो मुख्यमंत्री बनेगा। उस समय om prakash chautala राज्यसभा सांसद थे। सी एम बने रहने के लिए छह महीने के अंदर उन्हें विधायक बनना था, इसलिए उन्होंने रोहतक जिले की महम सीट से चुनाव लड़ा, लेकिन हिंसा की वजह से वो चुनाव रद्द हो गया। दूसरी बार फिर चुनाव कराए गए, फिर हिंसा भड़की, चुनाव फिर रद्द हो गया। उस दौरान एक निर्दलीय प्रत्याशी की मौत को लेकर om prakash chautala पर भी आरोप लगा और सी एम पद से इस्तीफा देना पड़ा। चौटाला के बाद मास्टर हुकुम सिंह को मुख्यमंत्री बनाया गया। कुछ महीने बाद ओ पी चौटाला दड़वा सीट से चुनाव लड़े और जीत गए। हुकुम सिंह को हटाकर फिर उन्हें मुख्यमंत्री बनाया गया। हालांकि पार्टी के लोग इससे खुद बहुत ज्यादा खुश नहीं थे। प्रधानमंत्री वी पी सिंह भी चाहते थे कि जब तक ओ पी चौटाला पर आपराधिक मामला चल रहा है वो सी एम न बने। तो आखिरकार छह दिन बाद ही ओ पी को फिर से इस्तीफा देना पड़ा। उसी दौरान राम मंदिर का मुद्दा गर्मा गया। हिंदुत्व का झंडा लेकर रथ यात्रा निकाल रहे लालकृष्ण आडवाणी बिहार में गिरफ्तार हो गए। इसके विरोध में बी जे पी ने वी पी सरकार से समर्थन वापस ले लिया और उनकी सरकार गिर गई। वी पी सिंह को इस्तीफा देना पड़ा और चंद्रशेखर देश के आठवें प्रधानमंत्री बन गए। अब देवीलाल के चंद्रशेखर से संबंध काफी बेहतर थे, लिहाजा उन्हें दूसरी बार डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर बनाया गया। बाद में आते ही देवीलाल ने हुकुम सिंह को हटाकर अपने बेटे om prakash chautala को तीसरी बार मुख्यमंत्री बनवा दिया। उनके इस फैसले से पार्टी के कई विधायक नाराज भी हुए, कुछ ने तो पार्टी तक छोड़ दी, जिसके बाद राज्यपाल धनिक लाल मंडल ने भी चौटाला की सरकार बर्खास्त कर दी। आपको बताएं कि जब चौधरी देवीलाल दूसरी बार मुख्यमंत्री बने थे तब उसके कुछ ही दिनों बाद उन्होंने बड़े बेटे ओ पी चौटाला को लोकदल का प्रदेश अध्यक्ष बनाया और फिर राज्यसभा भेज दिया। दूसरे बेटे रणजीत सिंह को मंत्री, तीसरे बेटे प्रताप सिंह को हरियाणा की सहकारी संस्था कॉन्फेड का चेयरमैन बना दिया। भतीजे के वी सिंह को ऑफिसर ऑन स्पेशल ड्यूटी यानी ओ एस डी रख लिया। तो जब इस बारे में एक पत्रकार ने देवीलाल से पूछा कि आपने सरकार में परिवार को ही क्यों तरजीह दी है। इस पर जैसा कि उनका अंदाज था, देवीलाल ने तपाक से जवाब दिया कि अपनों को ना बनाऊं तो क्या पाकिस्तान से लाऊं। तो इस तरह से पूर्व उप प्रधानमंत्री देवीलाल के पांच बच्चों में से तीन राजनीति में उतरे। आगे चलकर सबसे बड़े बेटे ओपी चौटाला पांच बार हरियाणा के मुख्यमंत्री बने। दो पोते अजय और अभय सांसद बने और पड़पोते दुष्यंत हरियाणा के डेप्यूटी सी एम पद तक पहुंचे। देवीलाल के बच्चों ने अपने पैतृक गांव के नाम पर अपना सरनेम चौटाला लगाना शुरू कर दिया। और इस तरह से आज ताऊ देवीलाल की चौथी पीढ़ी राजनीति में है, लेकिन कुनबा अफसोस तीन पार्टियों में बढ़ चुका है। दरअसल जनवरी दो हज़ार तेरह में दिल्ली की एक अदालत ने चौदह साल पुराने टीचर भर्ती घोटाले में ओपी चौटाला और उनके बड़े बेटे ajay chautala को दस दस साल की सजा सुना दी थी। जेल जाने के बाद देवीलाल की विरासत संभालने की जिम्मेदारी उनके छोटे पोते abhay chautala के कंधों पर आ गई। ऐसा देख ajay chautala ने विदेश में पढ़ रहे अपने दोनों बेटों दुष्यंत और दिग्विजय को वापस बुला लिया, लेकिन दोनों के हरियाणा वापस आते ही चाचा abhay chautala से उनकी तनातनी शुरू हो गई। पार्टी दो खेमों में बढ़ गई। एक पक्ष खुलेआम dushyant chautala को दूसरा देवीलाल बताने लगा और मुख्यमंत्री पद के लिए नाम उछालने लगा। अब ये बात ना तो ओपी चौटाला को रास आई और ना ही उनके छोटे बेटे abhay chautala. इसी वजह से एक दिन om prakash chautala ने भरे मंच से अपने पोतों को पार्टी से बाहर करने का फरमान सुना दिया। पारिवारिक पार्टी से निकाले जाने के बाद साल दो हज़ार अठारह में दुष्यंत और दिग्विजय ने जननायक जनता पार्टी की नींव रख दी और अपने पिता अभय ajay chautala को अपने पिता ajay chautala को पार्टी का राष्ट्रीय अध्यक्ष बना दिया। तो इस तरह से ताऊ देवीलाल की I N L D अब दो टुकड़ों में बढ़ चुकी थी। वहीं उनके दूसरे बेटे ranjit singh chautala पिछले कुछ सालों से भारतीय जनता पार्टी का हिस्सा है। हालांकि देवीलाल परिवार के तेरह सदस्य अब तक चुनाव लड़ चुके हैं। राज्य में सबसे ज्यादा पार्टियां भी इसी परिवार से बनी। मगर अफसोस इस बात का है कि आज हरियाणा का यह ताकतवर कुनबा तीन हिस्सों में बंट चुका है। आज अगर Tau Devi Lal जिंदा होते तो वो ऐसा कभी नहीं होने देते। तो क्या सोचते हैं आप इस हमारे किस्से, इस खबर के बारे में? जरूर बताइएगा कमेंट करके। नमस्कार।
Shreshth Bharat पर खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें, बेल आइकन दबाएं और देखते रहें Shreshth Bharat.